वीडियो के अंदर हमेने आपको बताया है टारेक्ट इससे परके बात के बादे के बार्ट के बादे है कि पॉर्ट का है वहाँ किया है पॉनिक्र क्या है वह रिखाया है कि आएगे अच्छा यह सबसे पहले हम बताने को अब हमारे पास कीबोड के अंगर तेसे वाल जैसे कि मैं आपको पहले बताया है कि कीबोड एक टाइमिंग के लिए यूड होता है और इसका परपास होता है जरस्टरी गंपूर्डर को कंट्रोल करना होता है और इसके कीज बरकिर ही जगर है और इसको थोड़ा चान लेते हैं आच CIE CANA Singapore कि कि तो छोड़ा नजय जोड़ा है in कि कीज को हम के तेफ़ की कि आपको नजर आदी है F1 F2 F3 अरह तेमां फंक्राशन कीर दो होती है और इसका एक कोई नजया कोई फर्पस होता है इसका दी है कि हम आगे वाली वीडियो के अंदर इंचाला मैं आपको यह सारे परफस बता हूँ आप पिलाल जो में में पॉइंट है वो आप देख लें इसी तरह से यह आपके पास यह बटन होते हैं इसको हम नमेरिक कित कहते हैं यह नमबर कीज इसी तरह नम लोग होता है नम लोग जैसे हम बटन क्रेस करते हैं तो हमारे नमबर स्टाट हो जाते हैं यह पिलस माइनस यह अर्टमेटिक अपरेशन होते हैं इसी तरह से हमारे पा इसी तरह से हमारे पास पनीन की कोई चीज को में आप क्या और की आप साथ है। कोई भी बटन प्रेस करेंगे तो हमारे पार स्टार्ट मेन्यू आ जाएगा यह तमाम जो है चोटी चोटी चीज़ है इसको पूरा हम डिफाइंग एक वीडियो के अंदर इंशालला मैं आपको बता हूँ है किस का परपस क्या होता है में में पॉइंट क्या होते हैं अभी फ फार बीच में जो होता है यह रूलर होता करनी कि जहले हम कोई भीची प्रॉपर्टी को हम आपिं लैप कर सकते हैं जो है ब्सक्राइब क्यों चीफिंख कर सकते हैं इसका काम होता है मुवमेंट करवाना किसी चीज़ को आपरने अपन Heart upstream करना है जो उसकी मदद से यह कर सकते हैं और यह जब मदद करता है कंप्यूटर चलाने के बता है। आप देख सकते हैं, यह हमारे पास LCD, LCD और monitor में कुछ ज़्यादा फरक नहीं होता है, LCD और monitor के अंदर, जो computer का हम वर्क करते हैं, वह हमारे को display करके बता है, जो हम काम कर रहे होते हैं, वह हमें display कर रहा होता है, वह हमें output दे रहा होता है, LCD जो है, हमारा main purpose होता है, यह हमारे पास LCD, आप देख सकते हैं, LCD के अंदर हम आसानी से, जो computer पर काम करेंगे, वह हमें display करके बताएगा, और monitor जो होता है, हमारे पास उसके अलग properties होती है, और उसके अलग functions होते हैं, और आपको बताएगा, अच्छा, यह हमारे पास CPU होता है, यह central processing unit जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियो के बताएगा था, और इसके यह होता हमारे पास एक computer होता है, इसी तरह से हम यह power का button होता है, जैसे हम इसको button को press करते हैं, दबाते तो हमारे computer start होता है, यह हमारे पास USB के port होता है, यह हम जैसे बटन प्रेस करेंगे, तो हम इस वगेरा हम लगा सकते हैं, एसी तरह से अच्छाव होता है, यह हमारे पास CPU के अंदर पारका होता है, यानि कि power की cable लगाएगए, तो हमारे पास liول जाएगी, यह cable हमारे लाट मी जाएगी, इसी तरह से हमारे पास cutter यह cable के होता है, इसको हम कहता है, व्यूंजे cable, इसकी फैन्न माउस को, की पॉर्ट को कर सकते हैं इसी कर भी फैन्ना यह होता है कि हमारा जो कम्प्यूटर के अंदर जो हीट कर रहा हुता है अंदर काफी वक के अंदर चल रहा हुता है तो इसको हम यह बाहर की तरह बेकर होता है